अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। बदलते मौसम की वजह से अगर आपका कम्प्लेक्शन बहुत ख़राब हो गया है, डल डार्क हो गया है, चेहरे पे एक्नी, पिंपल्स, कील मुहासे हैं, तो यूज़ करो ये वाला फेस पैक, जिसे बनाना बहुत ही सिंपल है। आपके कम्प्लेक्शन को लाइटन अप, ब्राइटन अप करेगा और डे बाय डे आपकी स्किन को निखारता चला जाएगा। तो टाइम को वेस्ट किए बिना अपना पैक बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को SCRIBE नहीं किया तो लाजमी कर दें, साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। अच्छा जी, पैक को बनाने के लिए सबसे पहले आपने लेना है नुरंगी उपटन। ये बेहतरीन उपटन है, कॉस्मेटिक शॉप से आपको इजीली मिल जाएगा और बिल्कुल भी महंगा नहीं है, लेकिन इसका रिज़ल्ट बहुत ही शानदार है। आप सभी जानते हैं कि उपटन रंगत को निखारने और चमकदार बनाने का काम करता है और इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। और ये उपटन यहाँ मैं एक चम्मच भर के ऐड करूँगी। आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं। उपटन के साथ आपने इसमें ऐड करनी है मुल्तानी मट्टी, जो कि मार्केट से आसानी से मिल जाती है। ये चेहरे को क्लीन करने के साथ साथ चेहरे से एक्नी, पिंपल्स को रिमूव करती है, कम्प्लेक्शन को फेयर करती है। ये भी आपने यहाँ ऐड करनी है एक चम्मच। उपटन और मुल्तानी मिट्टी दोनों की क्वांटिटी आपने इक्वल लेनी है और जब ये दोनों चीज़ें आप एक साथ लगाओगे तो मैजिकल रिजल्ट्स देंगी। थर्ड नंबर पे आपने इसमें ऐड करना है एलोवेरा जेल। अगर आपकी स्किन किसी वजह से डैमेज हो चुकी है तो ये उसे ठीक करने का काम करता है, रेडनेस को ख़त्म करता है, सूथिंग इफ़ेक्ट देता है। और एलोवेरा जेल आपने ऐड करना है एक चम्मच। और सबसे लास्ट में इसका पेस्ट बनाने के लिए मैं यहाँ यूज़ करूँगी रोज़ वाटर। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप रोज़ वाटर और दही ऐड कर लें। अगर ड्राई स्किन है तो आप दूध के साथ पेस्ट बना लें और अगर आप चाहें तो सादे पानी के साथ भी इसका पेस्ट बना सकते हैं। इन चारों चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स करना है कि बिल्कुल एक स्मूथ सा पेस्ट बन जाए जो आसानी से स्किन पे अप्लाई किया जा सके इस तरह से। इसको लगाने से पहले फेस का क्लीन होना बहुत ज़रूरी है और इसे अपने चेहरे पे लगाएं। आप इसे अपने हाथों, पैरों पे, नेक पे भी लगा सकते हैं। अगर आपके चेहरे पे पिगमेंटेशन है, डार्क स्पॉट्स हैं तो ये पैक उसके लिए बहुत ही अमेजिंग वर्क करेगा। और शानदार रिजल्ट हासिल करने के लिए आपने इसे रेगुलरली वन वीक यूज़ करना है। लगाने के बाद पंद्रह मिनट में ये ड्राई हो जाएगा इस तरह से। फिर आप अपने गीले हाथों से मसाज करते हुए इसे रिमूव करें और फिर सादे पानी से वॉश कर लें। पहली दफ़ा के इस्तेमाल से ही आपको इसके बहुत ही विजिबल रिजल्ट्स मिलेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो Like कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलूंगी नेक्स्ट नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।